हेलो एभरीबं वेलकम डू योट्यूब चैनल आशासक्सन आज हम इन लॉंग हेर में आपको हेर ट्रिम करके दिखाएंगे और इन लॉंग हेर में ट्रिम करने के साथ लाश्ट वाले जो हेर हैं नीजे के हेर हैं उसमें हम कुछ steps back portion से करके दिखाएंगे तो देखिए किस तरह से हम इन लॉंग हेर में करेंगे सबसे पहले हमने कॉम किया हेर को सुल जाया जैसा कि हर cutting में हमको कर लेना चाहिए और अब हम सुल जाने के बाद में totally center parting हमने की यह मतलब hair को हमने दो भागों में divide कर दिया है बहुत ही simple way में हम trimming in long hair में करेंगे और two parts में hair को divide करके हम इनको एक side के hair को lock कर देंगे और सबसे पहले हम right hand side के hair का trim करके आपको बताएंगे और trim करने से पहले हम आपको बताना चाहरे है कि दोस्तो trimming का मतलब होता है कि वन इंच से लेकर या हाफ इंच से लेकर दो धाई इंच तक के hair का cut करना उसको trimming बोलते हैं और दूसरा trimming का मतलब होता है कि जिस भी तरह की hair cutting already हो रही है उस haircut में हमको cable trim करना है मतलब अगर boy cut है तो boy cut में ही हमको trim करना होगा trim मतलब थोड़े थोड़े hair का cut करना तो trimming की definition हम आपको बताना चाह रहे थे कि trim का मतलब यह है कि half inch से लेकर two inch तक के लगबग का hair cut करेंगे हम और यह देखिए हमने right inch side का यहां start किया है और पतली parting की हमने और पतली parting करने के बाद में हमने वही तेड़ इंच के लगबग का hair cut किया फिर से देखिए आप अब हमने जो cutting की है उनको guideline की रूप में लिया है और कुछ hair को without cutting वाले hair को लेकर parting की और फिर हम इसमें तिर्चा cut करेंगे तिर्चा cut हम इसलिए करेंगे जिससे की last में हमको steps दिखाने है एक बार फिर से देखिए आप जो cutting की हुई है उसमें से हमने guideline ली और पतली parting करके यह देखिए इस्टेट ले गए हम और यह आपको दिखाई दे रहा है कि guideline हमारी दिख रही है और उसी से touch करते हुए हम तिर्चा cut करेंगे इस्टेट करेंगे तिर्चा cut हमने लिया है एक बार फिर से देख लीजिए आप वही हमने guideline साथ में ली पतली parting के साथ में और कॉम करते हुए finger gripping के साथ में यह देखिए guideline बिलकुल इस परश नजर आ रही है उससे हम तिर्चा cut करेंगे seizure को हम तिर्चा लेंगे जिससे के haircut तिर्चा हो हमको लाश वाले hair में steps लेने हैं इसलिए हम तिर्चा ले रहे हैं अगर steps नहीं लेने होते तो देखिए हम बिलकुल straight cutting करते हैं लेकिए हम अलग थोड़ा सा look लाना जा रहे हैं जो आपको लाश में दिखाई देगा यह देखिए हैं उससे match करते हुए हमने तिर्चा कट कियां इस तरह से हम सारे hair का कट कर रहें और यह देखिए PARTING हम दिखाना चाहरे हैं आपको किलियर्टी के साथ में हमने पार टिंग किये उसी तरह से हम parting को लेंगे जिससे के थोड़े थोड़े hair को लेंगे जिससे clarity के साथ में हमारा hair cut हो यह guideline हमारे साथ बिल्कुल end तक रहेगी और उससे touch करते हुए हमने तिर्चा cut लिया दोस्तों बहुत easy cutting है आप बिल्कुल धियान से देखिए आपको बिल्कुल समझ में आएगी और सबसे तारिफ की बात यह है कि आपको end में जो hair का लाश वाले hair का look देखाई देगा वो आपको जरूर पसंद आएगा ऐसा हमारा विश्वास से इस तरह से देखिए हमने सारे hair का cut कितनी जल्दी कर दिया कोई दिक्कत नहीं आई आप भी कर सकते हैं देखिए फिर से और सारे hair को हम अब dripping के साथ में ले रहे हैं और फिर एक साथ चेक कर रहे हैं अगर छोटे बड़े hair कहीं दिखाई दे रहे हैं तो हम उसको trim कर देंगे right hand side के यह सारे hair का cut हो गया और इसी तरह से जिस तरह से हमने right hand side का hair cut किया है उसी तरह से हम left hand side का भी hair cut करेंगे यह देखिए हमने lock खोला और वही पतली parting की और सबसे पहले हमने dead inch उस side के hair का cut किया था यहाँ भी हम dead inch के लगबग का cut कर रहे हैं कॉम करते हुए हम finger gripping के साथ में straight ले गए और dead inch के लगबग का हमने यह तिर्चा cut किया right hand side के जो seizure हमारी थी आपने देखा वो direction के हिसाब से seizure की knock नीचे की side थी और यहाँ आप देखिए उपर की side है वही guideline हमारे साथ बरकरार रहेंगे और guideline से touch करते हुए जो हमने without cutting hair लिए उसको match करेंगे और sharp cut देखिए एक बाद guideline बिल्कुर साफ नजर आ दिए और उसके match करते हुए हमने cut किया दोसों यह एक ऐसा trimming का topic है कि हमको बहुत ध्यान से सुनना चाहिए कि cutting कैसी भी हो trimming का मतलब यह है कि जैसी cutting है हमको वैसा ही haircut करना है hair cutting अगर हमारे सामने है हम parlor के हिसाब से आपको समझाना चाह रहे हैं बार बार इस चीज पर हम जोड़ दे रहे हैं और विश्वा से आप ध्यान से सुन रहे होएंगे कि अगर हमारे सामने hair cutting आई है cutting करनी है तो हम उसका रूप कैसा भी कर सकते हैं किसी भी तरह की cutting कर सकते हैं layer cutting कर सकते हैं multi step कर सकते हैं three step में कर सकते हैं u shape कर सकते हैं state कर सकते हैं blend कर सकते हैं shoulder cut कर सकते हैं boy cut कर सकते हैं तो मतल relent की इक्षा उनसार या उनके face के according, is के according, choice के according हम haircut तेंगे लेकिन अगर trimming हमारे सामने client का है तो फिर हम इस हिसाब से करेंगे कि जैसी cutting है, उसी में हम को trim करना है hair को थोड़े-थोड़े hair को trim करना है, जिससे कि बेजान जो hair हो जाते हैं, damage hair होते हैं, उनको remove करने के लिए हम hair trimming करते हैं जिससे कि hair के growth पे फर्क परता है, damage hair remove हो जाते हैं, is pretends remove हो जाते हैं, इसलिए hair trimming महीने में एक बार करा लेनी चाहिए यह देखिए, हमने सारे donor side के hair का cut किया है, और cutting के बाद में हमने check किया है, और देखिया, कितना अच्छा look आ गया यह हमने back portion के, यह देखिए, आपको दिखाई दे रहा है, अभी फिर से दिखाएंगे हम, अभी हम front portion के hair की flick करेंगे दोस्तों, हमारे काफी सारे वीडियोज हैं, facebook page पर भी हमारे वीडियोज हैं, और instagram, twitter, सभी जगे हमने post किये हुए हैं, और विश्वासा आपको पसंद आते हुएंगे अगर आप कोई वीडियो हमारा first बार देख रहे हैं, तो please subscribe करना नहीं भूलिएगा, like और share जरूर करिएगा, जिससे कि हम और भी वीडियो आपकी choice के अंसार भेज सकें, choice के अंसार नए वीडियो बना सकें, और subscribe करने के बाद में, notification आपके पास पहुंशता रहेगा, जिससे कि आप हमारे वीडियो को आसानी से देख सकेंगे, ये देखिए, flick हमने ज्यादा शौटने की, वही trim का मतलब है, एक देड़ इंच के करीब हमने लिया है, और वही flick में भी वही cut किया है, देड़ इंच के लगबग का finishing देते हु आद में जो हमने cut किया है, और side parting अगर ये करना चाहेंगी, तब भी कोई दिक्कत नहीं है, cutting इस तरह की हम कर रहे है, जिससे कि hair को इधर उधर भी ये parting के answer, अपनी choice के answer, flick को ले जा सकती है, बहुत ज्यादा short इनको flick नहीं करनी थी, इसलिए हमने, इनका 1.5 इंच के पगी flick को short किया है, तो दोस्तों आपको trimming का मतलब समझ में आ गया होगा, कि hair cutting और trimming में क्या difference है, किस तरह का gap होता है, वो हमने बहुत अच्छे से समझाने की कोशिश किये, और अपने comments, अपने views, अपनी choice, आप भेजना न भूले, हम बिलकुल wait करेंगे, आपका, ये देख विदाउट, dryer and setting के ये hair हैं, और ये आपके सामने देखिए, back portion के किस तरह से दिखाई दे रहे हैं, आपको ज़रूर पसंद आया होगा, और हमारा कार करने का तरीका समझ में आया होगा, ये देखिए, front portion के hair flick के साथ में, कितने अच्छे लग रहे हैं, face change हो गया, और back portion के hair ये देखिए, step नजा रहे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद,